मेरे चैनल पर आपका स्वागत है। सबसे अद्भुत पंद्रह शानदार पतंगे। दर्शकों से अनुरोध है कि इस वीडियो को अंत तक देखें। पतंगे मनुष्यों द्वारा बनाई गई पहली वस्तुएँ थी जो हवा का उपयोग करके लिफ्ट और खींचने वाली ताकतें बनाने में सक्षम थी जो बाद में विमान विकसित करने में सहायक बन गई। ऐसा माना जाता है कि पहली पतंगें ग्यारह हजार साल पहले एशिया में बनाई गई थी और पाँचवीं शताब्दी ईसा पूर्व से चीन में लोकप्रिय हैं। आज उपलब्ध सामग्रियों की इतनी रेंज के साथ डिज़ाइन पहले से कहीं अधिक बड़े और आकर्षक हो गए हैं, इसलिए इसे ध्यान में रखते हुए हम आपके लिए शीर्ष पंद्रह सबसे अविश्वसनीय दिखने वाली पतंग लेकर आए हैं। पंद्रह नंबर मी अल फारसी पतंग टीम ने पहली बार फरवरी 2005 में कुवैत शहर के फ्लैग स्क्वायर में कुवैत हला उत्सव के हिस्से के रूप में अपनी रचना उड़ाई थी और तब से विभिन्न कार्यक्रमों में इसे दिखाने के लिए दुनिया का दौरा किया है। आश्चर्यजनक रूप से आशा की माप तिरासी फीट सात इंच लंबी और 131 फीट है। तीन इंच चौड़ा, जो इसे दस हजार वर्ग फुट से अधिक का कुल उठाने वाला क्षेत्र देता है। इसमें आश्चर्य की बात नहीं है कि पतंग को हवा में उठाने का प्रयास करने से पहले उसे खोलने के लिए एक बड़ी टीम की आवश्यकता होती है और पतंगों के विपरीत आप इससे परिचित होंगे कि इसे विशेष रूप से हल्की हवाओं में उठाने में मदद के लिए कई पायलट पतंगों की आवश्यकता होती है, इससे पहले कि वह उड़ान में खुद को बनाए रखने में सक्षम हो। नंबर चौदह में ऑक्टोपस है। जब आप पानी के नीचे की दुनिया में प्रवाल भित्तियों में तैरने जाते हैं, तो आप अनगिनत जानवरों को अपने पंखों, पूंछों और पैरों के साथ पानी में लटकते हुए धीरे-धीरे अपने पीछे सरकते हुए देखेंगे। लहरों के ऊपर इस प्रभाव को फिर से बनाने के लिए किट एक आश्चर्यजनक तरीका है और यही कारण है कि ऑक्टोपस सबसे लोकप्रिय प्राणियों में से कुछ हैं जिन्हें आसमान में ले जाने के लिए कपड़े में फिर से बनाया जाता है।
शारीरिक रूप से सटीक से बहुत।
बहुत सारे अलग-अलग डिजाइन हैं, इसलिए उनके पैर हवा में तैरते हुए प्रतीत होते हैं, जिनमें अधिक असामान्य रंग और आकार होते हैं, जो किसी भी व्यक्ति पर एक बड़ा प्रभाव छोड़ते हैं, जो पतंगों में शामिल सभी लहराते तत्वों के साथ उन्हें देखता है। बिल्कुल विशाल हो सकते हैं, उनमें से कुछ आसानी से 50 फीट तक लंबे हो सकते हैं। कुछ आयोजनों में उन्हें ठीक से उड़ाने के लिए अक्सर एक से अधिक लोगों की आवश्यकता होती है। आप कई ऑक्टोपस पतंगों को एक साथ उड़ते हुए देखेंगे, या तो प्रत्येक को एक अलग व्यक्ति द्वारा नियंत्रित किया जाएगा या बस अंत में एक पायलट पतंग के साथ एक लाइन से जोड़ा जाएगा ताकि प्रदान किया जा सके। उठाए और जब ऐसा होता है तो वे सभी एक साथ चलते हुए दिखाई देते हैं।
यह वास्तव में यह आभास देता है कि आपको उनका झुंड उनके प्राकृतिक आवास में मिला है, भले ही आप जानते हों कि यह सब एक भ्रम है। नंबर तेरह में space racer Peter Lynn kites दुनिया की अग्रणी डिज़ाइन कंपनियों में से एक है, जो न्यूजीलैंड में स्थित है, जिसे बंद कर दिया गया है, क्योंकि देश में सबसे नियमित हवाएँ हैं, जो आपको पृथ्वी पर कहीं भी मिलेंगी। इंद्रधनुष समुद्री डाकू जहां सैकड़ों वर्षों से लोग महासागरों और नौकायन जहाज़ों पर यात्रा कर रहे हैं, जो उन्हें पानी के पार धकेलने के लिए हवा की शक्ति का उपयोग करते हैं। इसलिए यह समझ में आता है कि डिज़ाइन में थोड़ा बदलाव करके और हल्की सामग्री से इसे बनाकर इसे पतंग के रूप में आकाश में उड़ाया जा सकता है। विभिन्न गैलियन और समुद्री डाकू जहाज़ डिज़ाइनों की एक श्रृंखला उपलब्ध है और नियमित रूप से पतंग उत्सवों में उड़ाई जाती है। लेकिन जो अक्सर कटा हुआ खड़ा होता है, वह निस्संदेह इंद्रधनुषी समुद्री डाकू जहाज़ है। यह लगभग छह फीट की ऊंचाई के साथ विशेष रूप से बड़ा नहीं है, लेकिन इसका मतलब है कि यह नौसिखिए यात्रियों के लिए उपयुक्त है और जब यह धूप वाले दिन में उठता है तो यह एक आश्चर्यजनक प्रभाव पैदा करेगा। प्रकाश की किरणें पाल से होकर गुजरती हैं। यह रंगों की एक श्रृंखला में चमकती है और न केवल इसे देखना बहुत मज़ेदार है, बल्कि यह समावेशिता के महत्वपूर्ण संदेश को फैलाने में भी मदद करता है। नंबर 12 में ड्रैगन kite है। विशेष रूप से हाल के वर्ष में Game of Thrones, Hobbit, Harry Potter और कई अन्य फंतासी फ्रेंचाइजी के लिए धन्यवाद, ड्रैगन ने खुद को पॉप संस्कृति में सबसे आगे पाया है। इसलिए इसमें कोई आश्चर्य की बात नहीं है कि विभिन्न कंपनियाँ अब पतंग उड़ाने वालों को चैनल का मौका दे रही हैं। शानदार डिज़ाइन बनाकर उनका टारगेरियन। निःसंदेह इतनी समृद्ध पतंग उड़ाने की विरासत के साथ चीन में किसी भी पतंग कार्यक्रम में आकाश में उड़ते विशाल ड्रैगन को देखे बिना जाना असंभव है, लेकिन अन्य संस्कृतियों के ड्रैगन भी अब आम होते जा रहे हैं, जैसे कि रॉल्फ जिम्मरमैन द्वारा बनाया गया यह ड्रैगन किस नाम से जाना जाता है? वाइवर्न ड्रैगन का नाम पंखों वाले अग्निश्वास के नाम पर रखा गया है। यूरोपीय और उत्तरी अमेरिकी लोक कथाओं के जानवरों को इस तरह से डिज़ाइन किया गया है कि पूंछ ऐसी दिखती है जैसे यह एक धावक के रूप में काम कर रहा हो, क्योंकि यह आसमान में उड़ता है, जबकि पंख इसे हवा में रखने के लिए फड़फड़ाते हैं और सिर स्वतंत्र रूप से अपने अगले शिकार की तलाश में चारों ओर घूमता है। एक अविश्वसनीय दिखने वाला डिज़ाइन जो आसमान पर छा जाता है।
जहां भी एक को विभिन्न रंगों में उड़ाया जाता है। यह एक और है जो आमतौर पर पतंग उत्सवों में देखा जाता है, फिर भी आपको शौक के प्रति प्रतिबद्ध होना होगा यदि आप अपना खुद का एक चाहते हैं तो इन चीज़ों की कीमतें लगभग आठ हज़ार डॉलर से शुरू होती है। नंबर 11 में साइकिल पतंग है। साइकिल किट ताइवानी पतंग डिजाइनर फेंग शांग हुआंग ने अपनी अनूठी और अद्भुत रचनाओं के लिए दुनिया भर में अपना नाम बनाया है और 2016 में उन्होंने खुलासा किया कि संभवतः उनकी सबसे बड़ी किट बाइक पतंग के रूप में जानी जाती है। यह एक सफ़ेद एग्रेट पक्षी है जो पैडल मार रहा है एक बाइक पर, और जिस तरह से इसे बनाया गया है, यह पैडल को सटीक रूप से घुमाने के लिए हवा का उपयोग करता है। आप उनसे इस डिज़ाइन की अपेक्षा कैसे करेंगे? यह लगभग एक ऑप्टिकल भ्रम की तरह है, क्योंकि पहली बार में यह लगभग असंभव लगता है, जैसे कि यह एक एनिमेशन है जिसे आकाश में डाला गया है। हालांकि यह एक वास्तविक पतंग है जो कार्बन बीम के साथ पॉलिएस्टर के पैनलों से बना है। इसकी कठोरता बनाए रखता है। साढ़े छह फीट लंबा, छह फीट लंबा और ढाई फीट चौड़ा। इसका वजन सिर्फ एक दशमलव सात पाउंड है। यह आश्चर्यजनक है कि उस आकार की कोई चीज़ वास्तव में उड़ सकती है। इलान अंतर्राष्ट्रीय बच्चों के लोकगीत और लोक खेल महोत्सव में डिजाइन दर्शकों की प्रतिभा, जहां इसे पहली बार दिखाया गया था, उन्हें बस अपनी आंखों पर विश्वास नहीं हुआ और पहले सोचा कि वास्तव में कोई आकाश में बाइक चला रहा था। तब से दुनिया भर के त्योहारों में आने वाले पर्यटक इसी तरह आश्चर्यचकित रह गए हैं और इससे पता चलता है कि पतंग के डिजाइन वास्तव में कितने चतुर हो सकते हैं। नंबर दस में इंद्रधनुष समुद्री डाकू जहाज है। इंद्रधनुष समुद्री डाकू जहाज सैकड़ों वर्षों से लोगों ने महासागरों और नौकायन जहाज़ों पर यात्रा की है, जो उन्हें पानी के पार धकेलने के लिए हवा की शक्ति का उपयोग करते हैं। इसलिए यह समझ में आता है कि डिजाइन में थोड़ा बदलाव करके और हल्की सामग्री से एक जहाज बनाकर इसे बनाया जा सकता है। पतंग के रूप में आकाश में उड़ने के लिए विभिन्न गैलियन और समुद्री डाकू जहाज़ों की एक श्रृंखला होती है। ऐसे डिजाइन जो उपलब्ध है और नियमित रूप से पतंग उत्सवों में उड़ाए जाते हैं, लेकिन जो अक्सर कट के लिए खड़ा होता है, वह निस्संदेह इंद्रधनुष समुद्री डाकू जहाज है। यह लगभग छह फीट की ऊंचाई के साथ विशेष रूप से बड़ा नहीं है, लेकिन इसका मतलब है कि यह नौसिखिए यात्रियों के लिए उपयुक्त है और यह बनाएगा एक आश्चर्यजनक प्रभाव।
दिन के समय जब प्रकाश की किरणें पाल से होकर गुजरती हैं, तो यह रंगों की एक श्रृंखला में जगमगा उठता है और न केवल इसे देखना बहुत मज़ेदार होता है, बल्कि यह समावेशिता के महत्वपूर्ण संदेश को फैलाने में भी मदद करता है। नंबर नौ पर स्पेस शटल है। अंतरिक्ष शटल अब तक निर्मित सबसे महान और सबसे प्रभावशाली उड़ान मशीनों में से एक था। अंतरिक्ष शटल जिसने मनुष्यों को पृथ्वी की कक्षा में यात्रा करने और वैमानिकी इंजीनियरिंग के शिखर के रूप में रनवे पर नरम लैंडिंग के साथ लौटने की अनुमति दी थी। यह उचित प्रतीत होता है कि आप अपने स्वयं के अंतरिक्ष साहसिक कार्य को शुरू करने के लिए परिचित आकार और डिज़ाइन की पतंगें भी प्राप्त कर सकते हैं, जबकि आप विभिन्न प्रकार की अंतरिक्ष शटल पतंगें खरीद सकते हैं। दुकानों में जो वास्तव में सबसे अलग दिखते हैं, वे वे हैं जिन्हें अतिरिक्त सुविधाओं के साथ अनुकूलित किया गया है। उदाहरण के लिए इसमें एलईडी नेविगेशन लाइटों की एक श्रृंखला है जो शानदार प्रदर्शन करती है, और इसका मतलब यह भी है कि यह रात के समय में एक आश्चर्यजनक प्रदर्शन प्रदान करता है जब अधिकांश अन्य पतंगें नहीं देखी जा सकती हैं। और यह केवल एक स्केल मॉडल है, लेकिन यदि आप एक जीवन बनाना चाहते हैं, हल्की सामग्री से बनी आकार की प्रतिकृति। अंतरिक्ष शटल का आकार इतना कुशल है कि यह भी हवा द्वारा प्रदान की गई लिफ्ट से ही आकाश में उड़ने में सक्षम होगा। नंबर आठ पर स्टिंगरे है। स्टिंगरे पीटर लिन पतंगों का एक और शानदार डिज़ाइन है जिसे स्टिंगरे पतंग के रूप में जाना जाता है, और जब यह आकाश में उड़ती है तो यह समुद्र के माध्यम से उड़ने वाली एक स्टिंगरे की तरह दिखती है जो विभिन्न रंगों और आकारों की एक श्रृंखला में उपलब्ध है। वास्तविक दृश्य शीर्ष रेंज संस्करण से आता है, जिसका वजन साढ़े पंद्रह पाउंड होता है। सामग्री के इस वजन के साथ पर्याप्त लिफ्ट उत्पन्न करने में सक्षम होने के लिए इसे बहुत बड़ा होना चाहिए। निश्चित रूप से स्टिंगरे पतंग की लंबाई सड़सठ फीट और चौड़ाई 24 फीट होती है। इसे डिस्प्ले पतंग के रूप में उपयोग करने का इरादा है और निर्माता के अनुसार यह आश्चर्यजनक मात्रा में बिजली खींचने और उठाने का काम करता है। इस वजह से इसे आसानी से एक व्यक्ति द्वारा नहीं उड़ाया जा सकता है और यदि आपने कभी इसे आकाश में देखा है तो यह संभवतः जमीन पर एक लंगर से जुड़ा होगा और इसकी कीमत लगभग 1600 डॉलर से शुरू होती है। यह एक पतंग है यात्रियों में सबसे अनुभवी और प्रतिबद्ध है, लेकिन जहां भी वे इसे आकाश में भेजते हैं, वे निश्चित रूप से सिर घुमाएंगे और कुछ ही समय में प्रशंसकों की भीड़ से घिर जाएंगे।
नंबर सात में स्विच kite है। स्विच पतंग पतंग डिज़ाइन के बारे में आकर्षक चीज़ों में से एक यह है कि इसे वास्तव में विचित्र आकार में बनाना संभव है, जो देखने में ऐसा लगेगा कि वे आकाश में उड़ने में सक्षम नहीं होंगे, लेकिन व्यवहार में वे इससे कहीं बेहतर प्रदर्शन करते हैं। आप शुरू में उम्मीद करेंगे। हम ऐसे लोगों को देखने के आदी हैं जिनमें लिफ्ट उत्पन्न करने के लिए पंख होते हैं, लेकिन कई अलग-अलग आकार हैं जो ऐसा करने में सक्षम हैं और कुछ मामलों में इसे अधिक प्रभावी ढंग से करते हैं। इसके सर्वोत्तम उदाहरणों में से एक को स्विच पतंग कहा जाता है, जिसका आविष्कार एलन मचुग नामक एक फ्रांसीसी डिजाइनर ने किया था, जिसे पूरी तरह से स्थिर सिंगल वायर पतंग के रूप में वर्णित किया गया है। यह निश्चित रूप से ऐसा नहीं दिखता है कि यह वायुगतिकीय है, लेकिन यह असामान्य अवतल आकार का मतलब है कि यह करने में सक्षम है। हर दिशा से शक्ति प्राप्त करने का मतलब यह है कि यह कम हवा होने पर भी उड़ सकता है। लेकिन असली मज़ा तब आता है जब शक्तिशाली झोंके आते हैं। यह इतना संवेदनशील होता है कि यह एक आश्चर्यजनक स्टंट पतंग के रूप में कार्य करता है और कुशल उड़ने वाले कई तरह के करतब दिखा सकते हैं, जैसे कि तुरंत दिशा बदलना, यो-यो प्रभाव, एक्सल ट्विस्ट और कई अन्य चीजें प्रेरित होती है। हवा में उड़ते पिल्लों को देखकर स्विच पतंग आपको दिखाती है कि आपके पास कुछ अद्भुत बनाने के लिए सामान्य नियमों का पालन नहीं है और यह आपको आश्चर्यचकित करता है कि समान रूप से प्रभावशाली पतंग बनाने के लिए अन्य आकृतियों का क्या उपयोग किया जा सकता है। नंबर छह में उड़ता हुआ चेहरा है। उड़ने वाले चेहरे वाले ताइवानी पतंग डिजाइनर सन हुआंग ने अपने पूरे करियर में कई अलग-अलग तकनीकों और आकृतियों के साथ प्रयोग किया है और ऐसा लगता है जैसे वह जो कुछ भी प्रदर्शित करने के लिए आते हैं, वह इस उदाहरण में पतंगों को कैसे डिजाइन किया जा सकता है, इसके लिए एक पूरी तरह से अलग दृष्टिकोण लेता है। केवल एक पतंग का उपयोग करके एक छवि बनाना। इसके बजाय उन्होंने चार ऐसे बनाए जो एक दूसरे से शिथिल रूप से जुड़े होते हैं। जब वे उड़ान भरते हैं तो दूर से आकाश में एक चेहरे की तरह दिखते हैं। यह देखना वास्तव में एक विचित्र बात है, लेकिन इस पतंग के साथ असली जादू तब होता है जब हवा प्रत्येक पतंग को प्रभावित करती है। चेहरे के प्रतिनिधित्व के रूप में जो शुरू होता है उससे अलग-अलग तरीकों से यह लगभग एक जीवित अतियथार्थवादी पेंटिंग जैसा दिखने लगता है।
जहां आंखें, नाक और मुंह एक दूसरे के विपरीत कोण पर मुड़ जाते हैं और अपने इच्छित स्थान पर लौटने और फिर से समझ में आने से पहले आप जिस कोण से इसे देख रहे हैं, उसके आधार पर डरावना या अजीब या यहाँ तक कि पहचानने योग्य नहीं दिखना शुरू हो जाता है कि यह पतंग उड़ान और डिज़ाइन है। कुछ चित्रों में आपको उत्तेजक तरीके से सोचने के लिए बनाया गया है और यह निश्चित रूप से साबित करता है कि सेओंग हुआंग फेंग केवल एक पतंग डिजाइनर नहीं है, बल्कि वास्तव में एक पतंग कलाकार है। नंबर पाँच में flying टाइगर पी चालीस है। 1938 में पहली बार उड़ान भरने वाला कर्टिस पी चालीस वॉरहॉक एक अमेरिकी सिंगल सीटर लड़ाकू विमान था, जो न केवल दूसरे विश्व युद्ध के दौरान तीसरा सबसे अधिक उत्पादित अमेरिकी लड़ाकू विमान बन गया, बल्कि युद्ध समाप्त होने तक अधिकांश अन्य सहयोगी शक्तियों द्वारा भी इसका इस्तेमाल किया गया था। तेरह हजार उनमें से लगभग का निर्माण हो चुका था और लगभग अब या तो नष्ट कर दिया गया है या संग्रहालयों में रखा गया है। उनमें से केवल 28 को अभी भी उड़ान योग्य माना जाता है। इसलिए किसी को आकाश में उड़ते हुए देखने का अवसर मिलना अत्यंत दुर्लभ है। लेकिन यह इस बात का उदाहरण है कि पतंग उड़ाना इतना जानकारीपूर्ण क्यों हो सकता है और साथ ही मज़ेदार भी हो सकता है। वास्तविक चीज़ से बहुत छोटी होने के बावजूद यह पतंग एक सटीक प्रतिकृति है, जैसा कि कपड़े और प्लास्टिक संरचनात्मक समर्थन का उपयोग करके संभव है। लेकिन जब यह आकाश में ऊंचाई पर होता है और इसका प्रोपेलर हवा से घूमता है, तो यह आपको यह अंदाज़ा देता है कि आपके ऊपर एक वास्तविक पी चालीस को देखना कैसा था। यह इन जैसे अविश्वसनीय विमानों को याद करने का एक शानदार तरीका है और यह कुछ भी प्रदान करता है बात करने का बिंदु ताकि आज लोग इंटरैक्टिव तरीके से इतिहास के बारे में जान सकें। नंबर चार में ट्रैक्शन पतंग है। यदि आपने कभी विभिन्न प्रकार की पतंगें उड़ाई हैं तो आपको पता होगा कि डिज़ाइन का इस बात पर बड़ा प्रभाव पड़ता है कि यह डोर के विरुद्ध कितनी शक्तिशाली रूप से खींचेगी। निश्चित रूप से जितनी बड़ी पतंग होगी वह उतनी ही अधिक हवा द्वारा पकड़ी जाएगी और विपरीत दिशा में खींची जाएगी। लेकिन ऐसे डिज़ाइन विकल्प भी हैं जिन्हें इस क्षमता का लाभ उठाकर इस कर्षण शक्ति को बढ़ाने के लिए बनाया जा सकता है, जिससे पतंग बनाना संभव है।
जो समुद्र की सतह पर टाइट बोर्ड जैसी चीजों को खींच लेगा और उनका उपयोग ऐतिहासिक रूप से खेतों और अन्य औद्योगिक अनुप्रयोगों में काम में मदद के लिए भी किया गया है। सबसे शक्तिशाली ट्रैक्शन किट का विश्व रिकॉर्ड पूरी तरह से अलग है और इसे देखा गया था दिसंबर 2004 में ऑस्ट्रेलिया में सिडनी के पास संयुक्त राज्य अमेरिका के पतंग जहाज निगम द्वारा डिजाइन की गई पतंग का लिफ्ट क्षेत्र 4500 वर्ग फुट था और इसका उपयोग नौ चार टन की नौका को खींचने के लिए किया गया था। जिस जहाज को आमतौर पर पानी के माध्यम से आगे बढ़ाने के लिए दो मुख्य पालों की आवश्यकता होती है, उसने अनिवार्य रूप से पतंग के साथ स्पिन्नेकर को बदल दिया, लेकिन रिकॉर्ड प्रयास के लिए अन्य सभी पालों को भी हटा दिया गया और पतंग बिना किसी समस्या के पूरी तरह से चल पड़ी। नंबर तीन में पेट्रोसौर पतंग है। लगभग दो सौ बावन से छियासठ मिलियन वर्ष पहले हमारे ग्रह पर जीवन आज से बहुत अलग था। धरती पर डायनासोरों के घूमने के साथ ही आसमान पर टेरोसौर का शासन था, जो पहले कशेरुक प्राणी थे जिन्होंने सबसे बड़ी प्रजाति के साथ उड़ने की क्षमता विकसित की थी, जिसके पंखों का फैलाव 36 फीट तक था। वे डरावने शिकारी रहे होंगे जो अपने शिकार को छीनने के लिए ऊपर चढ़े और उसके साथ उड़ने से पहले, और यदि हम भी उनके साथ आसपास होते तो निस्संदेह वे हमें भी शिकार के रूप में गिन लेते। शुक्र है कि हमें उस दिन का सामना नहीं करना पड़ता, दिन में ऊपर से मौत का खतरा। लेकिन इस टेरोसौर पतंग को मज़ेदार तरीके से दिखाया गया कि यह कैसी होती। यह पतंग लगभग आठ फुट लंबी है और दूर से देखने पर इसकी अनुमानित प्रोफाइल समान है, जैसा कि एक वास्तविक टेरोसौर के अतिरिक्त प्रभाव के लिए होता। संचालक ने टेरोसौर के पैरों में एक आदमकद मानव पतंग जोड़ दी है, जो आश्चर्यजनक रूप से अच्छा चित्रण देता है कि यदि कोई किसी व्यक्ति को पकड़ लेता और उसके साथ उड़ जाता तो वह कैसा दिखता। नंबर दो में बीस्ट kite है। 2013 में नीदरलैंड की एक पतंग टीम अपने नवीनतम डिजाइन के साथ चेवेनिंगा में एक पतंग उत्सव में पहुंची, जो यूरोप में अब तक बनाई गई सबसे बड़ी पतंग थी, जिसमें एक बाघ, एक बंदर और एक हवाई जहाज की पतंग दिख रही थी। वे जल्द ही बिछाने के काम में लग गए। उनकी रचना बाहर है और हवा के जोर पकड़ने का इंतजार कर रही है।
आखिरकार वे उसे जमीन से ऊपर उठने के लिए पर्याप्त लिफ्ट उत्पन्न कर रहे थे और इंतजार कर रही भीड़ निराश नहीं हुई। एक विशाल कनखजूरा जैसा दिखने वाला जानवर, जिसके काले सिर के साथ चमकती हरी आँखें और दोनों तरफ 25 नुकीले पैर थे, शुरुआत में एक क्षण था जहाँ ऐसा लगता है कि यह छोटे बाघ का पीछा कर रहा है और अंततः उसे खाने वाला है, हालाँकि अंततः वह उड़ जाता है। यह क्षण भर के लिए आकाश में उड़ गया और यह साबित करता है कि यह पतंग के रूप में ठीक से काम कर सकता है, क्योंकि यह पहला परीक्षण था। इसे इस तरह से सुरक्षित किया गया था कि यह केवल लगभग 20 फीट की ऊंचाई तक ही पहुँच सका, लेकिन बाद के त्योहारों के प्रयासों में यह बहुत अधिक ऊँची उड़ान भर सका। कस्टम फैब्रिक जो व्हेल के शरीर के लिए बिल्कुल सही रंग था, फिर डिज़ाइन और भौतिकी पर काम करना शुरू कर दिया कि वे इसे कैसे उड़ाएँगे, जबकि तैयार संस्करण पाँच अलग-अलग आकारों में उपलब्ध है, जिन पर डिजाइनरों को सबसे अधिक गर्व है। मिडी और अधिक बड़े पतंगों को यथासंभव वास्तविक जानवरों के समान दिखने के लिए डिज़ाइन किया गया है। नंबर एक में ब्लू व्हेल है। मिडी ब्लू व्हेल पतंगें 26 फीट लंबी होती हैं, जो ब्लू व्हेल के बछड़े के आकार की होती है। जब वे पहली बार पैदा होते हैं और उनका बड़ा संस्करण पूर्ण अट्ठानवे फीट लंबा होता है, बिल्कुल एक पूर्ण विकसित वयस्क के समान आकार होता है। बेशक वे जिस सामग्री से बने होते हैं, उसका मतलब है कि वे वास्तविक चीज के वजन का एक अंश मात्र होते हैं। इसका मतलब यह है कि वे शानदार ढंग से हवा में उड़ने में सक्षम हैं और ऐसा प्रतीत होता है जैसे वे जीवित हैं और तैर रहे हैं, क्योंकि उनके आकार और यथार्थता के कारण वे किसी भी उत्सव में शो स्टॉपर बन जाते हैं जहाँ उन्हें उड़ाया जाता है। लेकिन 4600 की कीमत के साथ इन नीली पतंगों में से एक को देखना लगभग उतना ही दुर्लभ है जितना कि जंगल में एक वास्तविक ब्लू व्हेल को देखना।